अभी हाल ही में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2022 का। इसमें आप देखेंगे बेलारूस के मानवाधिकार अधिवक्ता हैं, इनका नाम है एलेस बालियात्स्की, और जिनकी पिक्चर भी आप लोग स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। दूसरा आपका रूसी मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल, और तीसरा एक और संगठन है, ये आप देखेंगे कि यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। इन दो संगठनों को और एक व्यक्ति को नोबेल शांति पुरस्कार 2022 दिया गया है। इनके बारे में विस्तार से जानने से पहले आपको नोबेल पुरस्कार के बारे में एक सामान्य जानकारी दे देता हूं। अल्फ्रेड नोबेल का आप लोग नाम सुने होंगे और आप सभी जानते हैं कि नोबेल पुरस्कार का दाता उन्हीं को कहा जाता है, किसे? अल्फ्रेड नोबेल को। और डायनामाइट की खोज भी उन्होंने की थी। और इनका जन्म आप देखेंगे स्वीडन में हुआ था 21 अक्टूबर 1833 को, और 10 दिसंबर 1896 को इटली में इनकी डेथ हो गई थी। और नोबेल पुरस्कार की बात करें तो आपको मालूम होगा कि 1901 में पहली बार दिए गए थे, और जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार है वो उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ था। बाकी आप देखेंगे भौतिक, रसायन विज्ञान, शरीर विज्ञान या चिकित्सा विज्ञान, या आप देखिए शांति के क्षेत्र में ये 1901 से शुरू हो गए थे, और अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरू हुआ था। और देखिए जो शांति का नोबेल पुरस्कार है ना, ये नॉर्वे में मिलता है, बाकी सभी आपके स्वीडन में दिए जाते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इन नामों को तीन को तो आप लोगों को याद ही रखना है, वन डे एग्जाम में डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेगा इससे तो, और सिविल सर्विस स्टेट PCS में भी पूछ लेता है। तो 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार बेलारूस की मानवाधिकार अधिवक्ता हैं एलेस बालियात्स्की, रूसी मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल, और यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर लिबर-, सिविल लिबर्टीज को दिया गया है। और आप सभी जानते हैं कि अभी रो-, रूस और यूक्रेन के बीच लंबे समय से युद्ध चल रहा है, और जिसमें आप देखिए दुनिया भर को उससे नुकसान भी हो रहा है। यह पुरस्कार कई वर्षों तक उनके योगदान को मान्यता देता है जो सत्ता की आलोचना करने के अधिकार को बढ़ावा देता है और नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। हमारे देश में आप देखिए कोई बोलने वाला है सरकार के खिलाफ? अगर मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो होते रहने दीजिए, कोई बोलने वाला नहीं है। और इसीलिए आप देखते हैं कि शांति के क्षेत्र में पुरस्कार भी नहीं मिल रहा है। कैलाश सत्यार्थी को मिला था बच्चों की ज़िंदगी संभालने के लिए, बचपन बना बचाओ आंदोलन के लिए।
और पुरस्कार विजेताओं के बेलारूस, यूक्रेन, रूस से होने के कारण रूस यूक्रेन के मध्य चल रहे संघर्ष के बारे में एक निहित संदेश भेजा गया है। और 2021 में फिलीपींस के पत्रकार मारिया रसा और रूसी के दिमित्री मुरातोव को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के प्रयासों के लिए नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जो लोकतंत्र और स्थायी शांति के लिए एक पूर्व शर्त है। साहित्य, रसायन विज्ञान, भौतिक चिकित्सा के लिए आप देखेंगे पहले ही पहले ही दिए जा चुके हैं और इन सब के बारे में हम लोगों ने एक एक करके बात भी की हुई है। अब बात करते हैं बेलारूस के एल एस वियाल बियालेत्स्की के बारे में। और एल एस बियालिस बियालियात्स्की 1980 के दशक के मध्य बेलारूस के में लोकतंत्र आंदोलन के आरंभकर्ता में से एक थे। राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको को तानाशाही शक्तियां प्रदान करने वाले विवादास्पद संवैधानिक संशोधनों के जवाब में उन्नीस सौ छियानवे में संगठन वियासाना स्प्रिंग की स्थापना का श्रेय भी वियालत्स्की को ही दिया जाता है। और समय बीतने के साथ वियासना एक व्यापक आधार वाले मानव संगठन में विकसित हुआ है। और आप देखेंगे कि समय बीतने के साथ और जिस जिन्होंने राजनीतिक कैदियों के खिलाफ अधिकारियों द्वारा यातना के उपयोग का दस्तावेजीकरण और विरोध भी किया है। 2020 में वह स्वीडिश राइट लाइवलीहुड फाउंडेशन द्वारा राइट लाइवलीहुड अवार्ड के तीन प्राप्तकर्ताओं में से भी एक थे और जिसे वैकल्पिक नोबेल के रूप में आप लोग जानते हैं। जेल में रहते हुए नोबेल पुरस्कार पाने वाले वे चौथे व्यक्ति हैं। दूसरा आप देखेंगे कि रूसी मानव मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल। इस संगठन की स्थापना उन्नीस सौ सतासी में हुई थी और पूर्व सोवियत संघ में मानवाधिकार कार्यकर्ताओं द्वारा की गई थी और जो यह सुनिश्चित करना चाहता है कि कम्युनिस्ट शासन के उत्पीड़न उत्पीड़न के पीड़ितों को कभी विस्मृत नहीं, यानी कि भुलाया नहीं जाएगा। और देखिए जो आज रूस देखते हैं ना, उसमें और सारे देश शामिल थे, उनको मिलाकर सोवियत संघ के नाम से जानते थे, जिसका उन्नीस सौ इक्यानवे में विघटन हो गया था, सब अलग देश हो गए थे। उन्नीस सौ चौवन में नोबेल शांति पुरस्कार विजेता आंद्रेई सखारोव और मानवाधिकार अधिवक्ता स्वेतलाना गनोसिकना इस संगठन के संस्थापकों में से थे और इसे रूस में राज इसे रूस के सबसे बड़े मानवाधिकार संगठन के रूप में वर्णित किया गया है। और वर्तमान में इसने रूस में राजनीतिक उत्पीड़न और मानवाधिकारों के उल्लंघन के विषय में जानकारी एकत्रित करने में भी मदद की है। और एक है आप देखिए तीसरा, एक तो आप देखते हैं व्यक्ति हो गया, दूसरा संगठन हो गया, एक दूसरा और संगठन है, तीन टोटल दिए गए ना तीन लोगों को, तीन, जिसमें एक व्यक्ति हो गया, दो संगठन। यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन centre for civil liberties, centre for civil liberties की स्थापना वर्ष 2007 में यूक्रेन में मानवाधिकारों और लोकतंत्र को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से क्यों में की गई थी। और केंद्र खुद को यूक्रेन में अग्रणी अभिकर्ताओं में से एक के रूप में वर्णित करता है, जो जनमत और सार्वजनिक नीति के गठन को प्रभावित करता है, नागरिक सक्रियता के विकास का समर्थन भी करता है और मानवाधिकारों को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क एवं एकजुटता के कार्यों में सक्रिय रूप से भाग भी लेता है। फरवरी 2022 में यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के बाद सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज यूक्रेनी नागरिक आबादी के खिलाफ रूसी युद्ध अपराधियों की पहचान करने और उनके, उनका दस्तावेजीकरण करने के प्रयास में लगा हुआ है, तो इसको भी दिया गया है। तो व्यक्ति का क्या नाम है? एलेस बालियात्स्की। और दूसरा संगठन कौन सा है रूस का? मानव अधिकार संगठन मेमोरियल। और एक और संगठन कौन सा है? यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज। तो एक व्यक्ति और दो संगठनों को इस बार का नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया है। तो ये जरूर याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं कि चर्चा में काफ़ी बना हुआ है रूस यूक्रेन, ठीक है।